देखो दोस्तों लाइव आप देख लो एकदम, मैं यहाँ पे एकदम ट्रांसपेरेंट रखता हूँ। देखो अभी मैसेज कर रहा हूँ, डबल टिक लग रहा है, नीचे मैं एक सेटिंग कर रहा हूँ, बस यहाँ पे मैंने ऑफ कर दिया, नीचे मैंने ऑफ कर दिया, यहाँ पे मैंने मैसेज भेजा, देखो सिर्फ सिंगल टिक लगेगा, सिर्फ सिंगल टिक, टेंशन की कोई बात नहीं है, कोई आपको ऑनलाइन भी नहीं देख पाएगा। देखो मैं आप सभी के दिल का बात जान लेता हूं दोस्तों,
नहीं, झूठ बोल रहा है।
No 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 no, I am telling you.
आप सभी खोज रहे थे कि अगर कोई मुझे मैसेज करे तो उसे ये जो डबल टिक लगता है, देख लीजिए यही डबल टिक जो कि ग्रे कलर का होता है, ये डबल टिक उसे ना लगे। अगर कोई मुझे मैसेज करता है तो वो उसे डबल टिक ना लगे। तो सोचो आप ऐसा खोज रहे थे और मैं आप सभी के लिए ऐसा वीडियो लेकर आ चुका हूं।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
तो यार वही बात हुई ना कि आपका दिल का बात अगर मैं जान लेता हूँ, थोड़ा सा मुझे भी खुश कर दो यार। इस वीडियो को एक लाइक कर देना, और लाइक और डिसलाइक आप किया करो, तभी तो हमें पता चलेगा कि आपके लिए कौन सा वीडियो सही है कौन सा गलत है। नीचे कमेंट भी कर दिया करो, है ना, थोड़ा सा अच्छा लगता है
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ आप।
कि आप सभी भी इंटरेस्ट ले रहे हो, हम वीडियो बना रहे हैं, आप सभी इंटरेस्ट ले रहे हो, एंगेज हो रहे हो, तो अच्छा लगता है। तो बस अगर आप सभी ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो यार सब्सक्राइब कर देना, और घंटी को ऑन नहीं किए हो तो यार ऑन कर ले, है ना। देखो तो अगर कोई मैसेज करता है, जैसे कोई भी मैसेज हो कितना भी बड़ा हो, तो आप चाहते हो कि उसे सिर्फ सिंगल टिक जाए, लेकिन यहाँ पे तो डबल टिक लग रहा है। लेकिन अभी तक व्हाट्सएप के अंदर ऐसा फीचर है नहीं जिससे कि आप इस चीज़ को कंट्रोल कर सको। मतलब कि अगर कोई आपको मैसेज करता है तो उसे सिर्फ सिंगल टिक लगे, ऐसा करने के लिए व्हाट्सएप के अंदर कुछ जुगाड़ नहीं है। अभी जो मैंने आप सभी के सामने जो मैसेज किया वो यहाँ पे आ चुका है। अगर ये बंदा यहाँ से मैसेज देख लिया तो यहाँ पे इसको ग्रीन टिक लग जाएगा,
Sorry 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 sorry.
Sorry blue tick लग जाएगा, देखिए जो कि लग चुका है, है ना। तो यहाँ पे एक तरीका है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट अपने व्हाट्सएप के अंदर तो है नहीं, लेकिन यहाँ पे एक ट्रिक लगाइएगा तो ये काम आप कर सकते हैं। ये देखिए मैं यहाँ पे गया, व्हाट्सएप पे लॉन्ग प्रेस किया, यहाँ पे आपको एक आई बटन दिख रहा है, है ना। तो यहाँ पे आई बटन पे क्लिक कीजिए, और आई बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है, मोबाइल डेटा का यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, अलाउ बैकग्राउंड डेटा यूजेज, ये देख रहे हो ना, इसको यहाँ पे आप बंद कर दोगे तो अगर कोई आपको मैसेज करेगा, देखिए यानी हेलो किया, हाय भेजा, जो भी कुछ भी करा, तो यहाँ पे अब उसे डबल टिक नहीं लग रहा है, जो कि आप सामने यहाँ पे देख ले रहे हो, देख रहे हो ना।
अभी मैंने वहाँ पे कुछ नहीं किया, सिर्फ ये देखो डबल टिक लग गया। तो किसी किसी फ़ोन में ये काम नहीं करता है, इसीलिए मैं यहाँ पे एक ऐसा जुगाड़ लेकर आया हूँ कि आप सभी को ये काम हमेशा होते रहे। देखो अभी मैंने यहाँ पे अलाउ बैकग्राउंड डेटा यूजेज इसको मैंने यहाँ पे नीचे बंद करके रखा है, फिर भी यहाँ पे उसे डबल टिक लग गया। तो यही चीज़ है कि मैं यहाँ पे ज़्यादातर एप्लीकेशन पे ट्रस्ट करता हूँ। ये देखिए ऑन किया तो भी कोई फ़ायदा नहीं, ऑन ऑफ करो कोई फ़ायदा नहीं है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि मैंने आपको एक ऐप का डाउनलोड लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, जो कि ये ऐप है। इस ऐप को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद सबसे पहले तो यहाँ पे इसे ऑन कर दीजिएगा ताकि ये आपके फ़ोन के अंदर काम करने लगे। यहाँ पे देखिए ऑन कर दिया हमने, यहाँ पे एक चाबी एक्टिवेट हो चुका है। आपको करना क्या है, आपको व्हाट्सअप में चाहिए ना, तो यहाँ पे आप नीचे आओ व्हाट्सअप में, अभी आप सिर्फ मोबाइल नेटवर्क से कनेक्टेड हो, तो यहाँ पे आप क्या करो कि इसको मोबाइल नेटवर्क वाला बंद कर दो। बंद हो गया। अब देखो अगर मैं यहाँ से मैसेज करता हूँ, यहाँ से अगर मैं कुछ मैसेज करता हूँ तो देखिएगा कि अब इसको सिर्फ क्या लगेगा, सिंगल टिक। देख लो, थोड़ा सा नहीं, कितना भी वेट कर लेते हैं, देख लो आराम से देख लो। मैं जो तरीका बताता हूँ वो हंड्रेड परसेंट काम करता है दोस्तों। मैं यहाँ पे इधर उधर फेंकता नहीं हूँ, मैं एकदम ट्रस्टेड वीडियो बनाता हूँ। देख लो आपके सामने है, ऊपर वाला भी आपके सामने है। यहाँ पे आप व्हाट्सअप भी खोल लो, देखो आपको मैसेज नहीं आएगा। कब आएगा मैसेज? जब मैं वो तरीका बताऊंगा तब आएगा। देख रहे हो ना, मैंने व्हाट्सअप भी ओपन कर दिया। आप व्हाट्सअप पे ऑनलाइन रहो, किसी का अगर आप मैसेज यहाँ पे आकर पढ़ रहे हो, फोटो देख रहे हो, तो भी आपको यहाँ पे कोई ये नहीं देख पाएगा कि अभी आप ऑनलाइन हो, ऑफलाइन हो, लास्ट सीन अपडेट भी नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, टेंशन फ्री होके। तो ऐसा ट्रिक मैं लाता हूँ। तो अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना। तो अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पे आपको इस ऐप के अंदर पुनः जाना है और यहाँ पे जो अभी आपने बंद किया था उसको चालू कर दो। जैसे ही चालू करोगे तो यहाँ पे देखिएगा डबल टिक लग जाएगा, लग गया और मैसेज भी आ गया। देख रहे हो, बस एक बटन आपको क्लिक करना है, आपका काम हो जाएगा। ये ऐप का डाउनलोड लिंक मैंने आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ और आप सब समझ चुके होंगे कि क्या-क्या करना है, कैसे करना है, समझ चुके होंगे। तो बस आप सभी से एक ही उम्मीद रहता है कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और घंटी को ऑन करना मत भूलना। देखो दोस्तों लाइव आप देख लो, एकदम मैं यहाँ पे एकदम ट्रांसपेरेंट रखता हूँ। देखो अभी मैसेज कर रहा हूँ, डबल टिक लग रहा है, नीचे मैं एक सेटिंग कर रहा हूँ, बस यहाँ पे मैंने ऑफ कर दिया, नीचे मैंने ऑफ कर दिया, यहाँ पे मैंने मैसेज भेजा, देखो सिर्फ सिंगल टिक लगेगा, सिर्फ सिंगल टिक, टेंशन की कोई बात नहीं है, कोई आपको ऑनलाइन भी नहीं देख पाएगा। देखो ना लास्ट सीन दिख रहा है ना ऑनलाइन दिख रहा है, नीचे वाला लास्ट सीन अपना बंद करके रखा है। तो यहाँ पे देख लो दोस्तों सिंगल टिक लग रहा है। अब जैसे ही मैं वहाँ पे नीचे जो अभी बंद किया था उसको चालू करूँगा तो यहाँ पे देखिएगा टप से एकदम डबल टिक लग जाएगा। ओह देखो टप से यहाँ पे डबल टिक लग गया, देर ही नहीं होने है दोस्तों। यहाँ पे ट्रिक ऐसा मैं बताता हूँ कि आप सभी एकदम बिंदास होकर इस्तेमाल करो, टेंशन ही नहीं है। तो बस दोस्तों मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and good bye.